नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BTH Brother प्लेटफॉर्म में। राष्ट्रीय शिक्षा, this is Amin from BTH brother. तो दोस्तों इसमें हम लोग देखने वाले हैं जो बिहार यूनिवर्सिटी की तरफ से इकोनॉमिक्स पेपर वन का एग्ज़ाम होने वाला है, उसका इसमें कथन से लिए हैं यानी परिभाषा से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो इसको आप लोग एक बार देख कर जरूर जाइएगा। इससे पहले इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो बन चुका है, इसके डिस्क्रिप्शन या प्ले लिस्ट में आप लोग जरूर देखिएगा, उसको देखकर उसको आप लोग एग्जाम हॉल में जरूर जाइएगा। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन यानी कथन से है, कह रहा है कि अर्थशास्त्र, यहाँ पर देखिए अर्थशास्त्र की परिभाषा के संदर्भ में अर्थशास्त्रियों ने बहुत ही विवाद है। यानी अर्थशास्त्र यहाँ पर कुछ समझाने के लिए भी लिख दिए कि अर्थशास्त्र की परिभाषा के संदर्भ में अर्थशास्त्रियों में बहुत ही विवाद है। जैसे प्रोफेसर किन्स साहब ने क्या कहे थे, तो प्रोफेसर किन्स के तो यहाँ तक कहते हैं कि राज्य अर्थव्यवस्था ने परिभाषाओं से अपना गला घोट डाला है। कि यह अगर क्वेश्चन में आप लोगों को पूछा जाए कथन कि राज्य अर्थव्यवस्था ने परिभाषाओं से अपना गला घोट डाला है, ऑप्शन में रहेगा प्रोफेसर किन्स, तो आप लोग प्रोफेसर किन्स को मार दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है जीवथन के अनुसार कहीं कहीं जोनथन भी मिलता है इनका, जोनथन जीवथन जो भी मिले। अर्थशास्त्री एक अपूर्ण विज्ञान है। अगर पूछा जाए क्वेश्चन कि अर्थशास्त्री एक अपूर्ण विज्ञान है किसने कहा है, तो जीवथन ने कहे थे। कहीं कहीं जोनथन भी मिलता है, उसको भी देख लीजिएगा। इसलिए इसे निश्चित सीमा के भीतर रखा अत्यंत कठिन है कि अर्थशास्त्र एक अपूर्ण विज्ञान है, इसीलिए जीवथन साहब बोले थे कि निश्चित सीमा के भीतर रखना अत्यंत कठिन है किसे, अर्थशास्त्र को यानी इकोनॉमिक्स को। जैकब वाइनर के अनुसार कहीं कहीं बेगनर भी मिलता है इसका। देखिए जैकब वाइनर के अनुसार तो यह कहकर टाल जाते हैं कि अर्थशास्त्र वह है जो अर्थशास्त्री करते हैं। अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि अर्थशास्त्र वह है जो अर्थशास्त्री करते हैं, तो आप लोग जैकब वाइनर या वेगनर साहब होंगे तो उसको आप लोग टिक कीजिएगा। जैकब वाइनर या बेगनर एक ही नाम है, कहीं कहीं वेगनर देखने को मिलता है, कहीं कहीं वाइनर। अगला कुछ प्रमुख विद्वानों द्वारा इसे निम्न प्रकार से परिभाषित किए गए हैं, इसको देख लेते हैं। जैसे एडम स्मिथ द्वारा किसे किस तरह परिभाषित किया गया था अर्थशास्त्र को, तो यह जो देखिए कह रहा है प्रत्येक मनुष्य उस अंश के अनुसार धनी या निर्धन है जिस पर यह मानवीय जीवन की आवश्यकताओं, सुविधाओं और मनोरंजन का सुख ले सकता है। किसने कहा था? एडम स्मिथ के द्वारा। यानी यहाँ से देखिए, मानवीय जीवन की आवश्यकताओं, सुविधाओं और मनोरंजन का सुख ले सकता है, यह किसने कहा है? तो एडम स्मिथ द्वारा कहा गया है। इस तरह क्वेश्चन पूछ सकता है। यहाँ पर देखिए, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो धन का अध्ययन करता है, किसके द्वारा कहा गया है? जेबीसे द्वारा कहा गया है। अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो धन का अध्ययन करता है। चलिए अगला कथन देखिए दोस्तों, कह रहा है राजनीतिक अर्थशास्त्र का उद्देश्य उन सामान्य कारणों की व्याख्या करना है जिन पर मनुष्य का भौतिक कल्याण निर्भर है। यह जो कथन कहे थे यह कैनन साहब ने कहे थे। दोस्तों इस तरह भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि मनुष्य का भौतिक कल्याण निर्भर करता है किसने कहा था? तो कैनन साहब ने, आपको कैनन ठीक लगाना है। चलिए अगला कह रहा है कि अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो साध्यों तथा वैकल्पिक उपयोग वाले सीमित साधनों के संबंध के रूप में मानव में व्यवहार का अध्ययन करता है। किसने कहा था? यह देखिए रॉबिन साहब ने कहे थे। अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो साध्यों तथा वैकल्पिक उपयोग वाले सीमित साधनों के संबंधों के रूप में मानव व्यवहार का अध्ययन करता है। तो आप लोग रॉबिन्स महोदय का ठीक कीजिएगा। देखिए स्मरण रखने वाला योग्य थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं, उसके बाद इसमें देखिए कितना क्वेश्चन निकलेगा, कितना कथन इसमें से निकलेगा। एडम स्मिथ ने क्या क्या बोले थे इसमें देखिएगा, जो कि अर्थशास्त्र के जन्मदाता कहे जाते हैं। एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र के जन्मदाता कहे जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको देखिएगा। अर्थशास्त्र को राष्ट्र के धन के स्वरूप, देखिए यहाँ पर इतना क्वेश्चन भी बन सकता है, किसने अर्थशास्त्र को राष्ट्र के धन के स्वरूप को माना है? तो एडम स्मिथ ने माना है। इस तरह भी क्वेश्चन पूछ सकता है। आगे देखिए कह रहा है राष्ट्र के धन के स्वरूप तथा उसके कारणों की खोज कहा, अर्थ अर्थात एडम स्मिथ के अनुसार अर्थशास्त्र एक धन का विज्ञान है। क्वेश्चन पूछ सकता है कि अर्थशास्त्र एक धन का विज्ञान है, किसका कथन है? तो आप लोग ऑप्शन मारेंगे एडम स्मिथ। आगे देखिए इसमें भी क्वेश्चन और बनता है, अतः एडम स्मिथ के अनुसार अर्थशास्त्री अपने सिद्धांतों में इस बात का परीक्षण करते हैं कि मनुष्य धन का उत्पादन तथा उपभोग किस प्रकार करते हैं, अर्थात आर्थिक सिद्धांत धन विषयक नियमों का प्रतिपादन करता है। क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, अर्थशास्त्र एक धन का विज्ञान है किसके द्वारा कहा गया था? एडम स्मिथ के द्वारा। अर्थशास्त्र को राष्ट्र के धन के रूप में किस किसने परिभाषित किया है? तो एडम स्मिथ ने किया है। आगे देखिए कह रहा है यहाँ पर एडम स्मिथ ने 1776 में एक पुस्तक लिखी थी। देखिए 1776 में एक पुस्तक लिखी थी एडम स्मिथ ने, तो कौन सी पुस्तक के नाम है? A inquiry into the nature and causes of wealth nation. तो यह जो है 1776 में यह पुस्तक लिखा गया था, किसके द्वारा? एडम स्मिथ के द्वारा। आगे देखिए कह रहा है ब्रिटेन के अर्थशास्त्री डेविड रिकार्डो ने, देखिए डेविड रिकार्डो ने क्या कहे हैं कि धन के उत्पादन तथा उपभोग की अपेक्षा धन के वितरण पर अधिक बल दिया, यानी रिकार्डो साहब ने धन के उत्पादन तथा उपभोग की अपेक्षा धन के वितरण पर अधिक बल दिया था, यानी धन के वितरण पर अधिक बल दिया था। उसके अनुसार अर्थशास्त्र की मुख्य समस्याएं उत्पादित धन अथवा राष्ट्रीय आय के भूस्वामियों, श्रमिकों तथा पूंजीपतियों में वितरण संबंधित नियमों का निर्धारण करता है। अगर पूछ सकता है क्वेश्चन कि श्रमिकों तथा पूंजीपतियों में वितरण संबंधित नियमों का निर्धारण कौन करता है, तो किसका परिभाषा है, तो डेविड रिकार्डो का है। उत्पादन तथा उपभोग की अपेक्षा धन के वितरण पर अधिक बल दिया, यानी बल देता है, किसका परिभाषा है, तो डेविड रिकार्डो का। इधर देखिए, अर्थशास्त्र की मुख्य समस्या उत्पादित धन अथवा राष्ट्रीय आय है, यह किसका परिभाषा है, तो डेविड रिकार्डो का। इस तरह क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें बनेगा एडम स्मिथ से कि उत्तराधिकारी अर्थशास्त्री जॉन स्टुअर्ट मिल के शब्दों में, यानी जॉन स्टुअर्ट मिल जो है किसका उत्तराधिकारी थे, एडम स्मिथ के बाद जो है जॉन स्टुअर्ट मिल थे। उस यह जो है इस जॉन स्टुअर्ट मिल साहब का कौन सा कथन है कि राजनैतिक अर्थशास्त्र का संबंध धन के स्वभाव, उनके उत्पादन और वितरण के नियमों से है। या अगर पूछा जाए क्वेश्चन कि अर्थशास्त्र का संबंध धन के स्वभाव, उनके उत्पादन और वितरण के नियमों से है, किसने कहा है, तो स्टुअर्ट मिल साहब ने कहे हैं। देखिए, अर्थशास्त्र मनुष्य से संबंधित धन का विज्ञान है। अगर इस तरह क्वेश्चन अगर परिभाषा दे दे कि अर्थशास्त्र, यह बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र मनुष्य से संबंधित धन का विज्ञान है, तो किसने कहा, जॉन स्टुअर्ट मिल ने कहे थे। देखिए, एडम स्मिथ नहीं होंगे क्योंकि एडम स्मिथ जो है एडम स्मिथ के उत्तराधिकारी जॉन स्टुअर्ट मिल थे। देखिए अगला कह रहा है अंग्रेजी अर्थशास्त्र अल्फ्रेड मार्शल साहब ने क्या कहे हैं, अर्थशास्त्र मनुष्य में, में मनुष्य और उसके आर्थिक कल्याण पर बल दिया। अगर कहा जाए कि अर्थशास्त्र मनुष्य और उसके आर्थिक कल्याण पर बल दिया किसका परिभाषा है, तो अल्फ्रेड मार्शल का। कहा यह अंग्रेजी अर्थशास्त्र है। वास्तव में धन केवल एक साधन मात्र है अथवा मनुष्य का कल्याण साध्य है। इतना क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि वास्तव में धन के केवल एक साधन मात्र है और मनुष्य कल्याण का साध्य है, यह किसका है कथन, तो मार्शल साहब का है। देखिए यह कथन जो है पूरा एक ही कथन है, लेकिन इसमें से क्वेश्चन तोड़ तोड़ कर देता है। इस तरह वास्तव में धन केवल एक साधन का मात्र एवं मनुष्य का कल्याण है, तो अल्फ्रेड मार्शल कह दिया जाएगा। और साथ में मनुष्य और उसके आर्थिक कल्याण पर बल दिया, यह किसका कथन है, अल्फ्रेड मार्शल का।
आगे देखिए मार्शल के अनुसार यानी अर्थशास्त्र एक, एक ओर धन का अध्ययन है और दूसरी ओर जो कि अधिक महत्वपूर्ण है यह मनुष्य अध्ययन एक भाग है। अगर कहा जाए मनुष्य एक अध्ययन का एक भाग है किसके द्वारा कहा गया है, तो मार्शल के द्वारा। अर्थशास्त्र एक ओर धन का अध्ययन है, दूसरी ओर की अधिक महत्वपूर्ण है, यह किसके द्वारा कहा गया है, तो अल्फ्रेड मार्शल द्वारा। आगे देखिए, अतः अर्थशास्त्र में धन की तुलना में मनुष्यों को अधिक महत्व दिया जाता है। जी हाँ, अर्थशास्त्र में धन के तुलना में मनुष्यों को अधिक महत्व दिया जाता है। मनुष्य का स्थान प्रधान है, यानी अर्थशास्त्र में मनुष्य का स्थान जो है प्रधान है और धन का गौण है। इस तरह क्वेश्चन पूछता है धन का क्या स्थान है अर्थशास्त्र में, तो गौण स्थान है। मनुष्य का क्या स्थान है अर्थशास्त्र में, तो प्रधान अक्ष है। धन मनुष्य के लिए न कि मनुष्य धन के लिए। यह कथन पूछ सकता है कि धन मनुष्य के लिए है न कि मनुष्य धन के लिए। यह किसने कहा था, तो मार्शल के द्वारा कहा गया था। इस तरह पूछ सकता है। देखिए मार्शल एक और दिए हैं यानी पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक, यह बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है, तो मार्शल के द्वारा लिखा गया है। यह प्रसिद्ध पुस्तक है। देखिए अगला पीगू क्या कहते हैं, पीगू के शब्द में अर्थशास्त्र आर्थिक कल्याण का अध्ययन है, यानी कहा जाए कि अर्थशास्त्र आर्थिक कल्याण का अध्ययन है किसके द्वारा कहा गया है, तो पीगू के द्वारा। और आगे देखिए क्वेश्चन किस तरह बनता है, आर्थिक कल्याण से हमारा आशय सामाजिक कल्याण के उस भाग से है जिसे प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से मुद्रा के मापदंड से संबंधित है, यानी इसी को इसी को समझा दिया है यहाँ पर। आगे देखिए, इस प्रकार पिगू के अनुसार भौतिक कल्याण नहीं बल्कि आर्थिक कल्याण की अर्थशास्त्र की विषय वस्तु है। अगर पूछा जाए कि भौतिक कल्याण नहीं बल्कि आर्थिक कल्याण ही अर्थशास्त्र की विषय वस्तु है, किसके द्वारा कहा गया है, तो पीगू के द्वारा कहा गया है। आगे देखिए कह रहा है ब्रिटेन के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री रॉबिन, ब्रिटेन के कहाँ के अर्थशास्त्री रॉबिन, तो ब्रिटेन के हैं। अर्थशास्त्र की परिभाषा पुस्त-, अपनी पुस्तक nature and signification of economics science में दी थी। यह nature and signification of economics science किसके द्वारा लिखा गया है, तो रॉबिन्स के द्वारा लिखा गया था। कहाँ के थे, ब्रिटेन के थे। आगे देखिए कह रहा है रॉबिन्स के अनुसार, तो रॉबिन्स के अनुसार देखिए दोस्तों अर्थशास्त्र वह विज्ञान है, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो अनेक उद्देश्यों और वैकल्पिक उपयोगों वाले दुर्लभ है साधनों के संबंध में मानव व्यवहार का अध्ययन करता है। अगर पूछा जाए कि अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो उनके उद्देश्यों और वैकल्पिक उपयोग वाले दुर्लभ साधनों के संबंध में मानव व्यवहार का अध्ययन करता है, किसके द्वारा कहा गया है, तो रॉबिन्स के अनुसार कहा गया है। इसमें से आधा आधा करके भी दे देगा, इसको भी देख लीजिएगा, तो रॉबिन्स के अनुसार कहा जाएगा। देखिए प्रोफेसर मेहता के अनुसार अर्थशास्त्र एक विज्ञान है जो मानवीय व्यवहार की इच्छा रहित अवस्था या इच्छा विहीनता की स्थिति तक पहुंचने के साधनों के अध्ययन करता है। किसके द्वारा कहा गया है, प्रोफेसर मेहता के द्वारा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर देखिए अर्थशास्त्र की अनेक परस्पर विरोधी परिभाषाओं के कारण अर्थशास्त्र के सही स्वरूप और क्षेत्र के विषय में अधिक स्पष्टता आ गई, यह किसके द्वारा कहा गया है? जे एन कीन्स के द्वारा कहा गया है। देखिए यहाँ पर अर्थशास्त्र ने अपने को परिभाषित के फंदे में फंसा, फंसा रखा है, यह किसके द्वारा कहा गया है? तो जे एम कीन्स के द्वारा कहा गया है। देखिए अर्थशास्त्र की अनेक परस्पर विरोधी परिभाषाओं के कारण, यानी देखिए विरोधी परिभाषाओं के कारण अर्थशास्त्र का सही स्वरूप एवं विषय अधिक स्पष्ट हो गया। यह अगर कहा जाए तो जे एम कीन्स। अर्थशास्त्र ने अपने परिभाषाओं को फंदे में फंसा रखा है, यह अगर कहे तो जे एम कीन। तो कैसा लगा वीडियो लाइक कीजिए, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।